बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में हिंदी विषय में वसंत एक बुक से बचपन भाग तीन, कक्षा सात में सामाजिक विज्ञान विषय में मताधिकार की समानता, असमानता व मानवीय गरिमा का मूल्य, कक्षा आठ में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन विषय में भारतीय संविधान अध्याय से भारतीय संविधान परिचय लक्षण भाग दो।
आज हम आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं आपकी पाठ्यपुस्तक बसंत भाग एक का पाठ दो, बचपन। बच्चों, आप मेरे साथ यह पाठ पिछले दो भागों में पढ़ चुके हैं। आप जान चुके हैं कृष्णा सोबती जी के बचपन के बारे में कि उनका बचपन कहाँ गुजरा था, कैसे गुजरा था, बचपन में वो क्या काम किया करती थी, उनकी ड्रेसेस कैसी थी, उनको क्या पसंद था, उनके चना ज़ोर गरम और चश्मे वाली कहानी आप सारा सब कुछ बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं। तो बच्चों, आज के इस भाग तीन में आप मेरे साथ इस पाठ के अभ्यास प्रश्न हल करने वाले हैं। तो बच्चों, चलें अभ्यास प्रश्न की तरफ़। देखते हैं पहला प्रश्न जो कि आपके संस्मरण से ही है। लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या क्या काम करती थी? इतवार की सुबह यानी रविवार की सुबह। प्रश्न पढ़कर आपको थोड़ा कुछ याद आ रहा होगा। आप याद कीजिए संस्मरण। तब तक मैं इस प्रश्न का उत्तर हल करती हूँ। लेखिका बचपन में इतवार की सुबह अपने मोजे और स्टॉकिंग को धोने और अपने जूतों की पॉलिश करने का काम करती थी। बच्चों, आप लोग भी तो हर इतवार को यही करते हैं। सोमवार से शनिवार तक विद्यालय जाते हैं, फिर जब रविवार की छुट्टी आती है तब आप अपने मोजे को धोते हो रिगड़ रिगड़ के और जूतों की पॉलिश करते हो। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ़। तुम्हें बताऊँगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है। इस बात के लिए लेखिका क्या-क्या उदाहरण देती है। बच्चों, आपने यह संस्मरण पढ़ा है, आपको अच्छे से पता होगा कि बार-बार हमारी लेखिका को यह महसूस होता है कि आज के बच्चे जो बचपन जी रहे हैं और उन्होंने जो बचपन जिया था उसमें बहुत फ़र्क है। वो इस बात को बार-बार कहती हैं और इस संस्मरण में इस बात को सिद्ध करने के लिए उन्होंने बहुत सारे उदाहरण दिए हैं। तो आपको क्या करना है, आपको यह पाठ पढ़ना है और इसमें से उन्होंने जो जो उदाहरण प्रस्तुत किए हैं वो आपको लिखने हैं। मैंने भी आप लोगों के लिए लिखे हैं, देखते हैं। यह कहकर लेखिका उनके और अभी के समय में अंतर स्पष्ट करती हैं। उस समय मनोरंजन का साधन ग्रामोफोन था, परंतु आज रेडियो और टेलीविज़न ने इसकी जगह ले ली है। बच्चों, आपको ग्रामोफोन याद है? मैंने आपको जब यह पाठ पिछले वीडियो में पढ़ाया था तब ग्रामोफोन का चित्र दिखाया था।
पहले की कुल्फी अब आइसक्रीम हो गई है। कचौरी समोसे की जगह पेटीज ने ले ली है। शहतूत और फालसे खसखस के शरबत का स्थान कोक और पेप्सी ने ले लिया है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ़, जो कि संस्मरण से ही है। पाठ से पता करके लिखो कि लेखिका को चश्मा क्यों लगाना पड़ा। चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उनको क्या कहकर चढ़ाते थे? बच्चों, आपने इस पाठ में लेखिका और उनका चश्मा वाली स्टोरी पढ़ी है, कहानी पढ़ी है तो आपको यह भी ध्यान आ गया होगा कि लेखिका ने चश्मा कहाँ से बनवाया था, उनके पहले डॉक्टर कैसे थे और उन्होंने जब चश्मा लगाया तब उन्हें क्या महसूस हुआ। तो अब आपके दिमाग में इन सभी प्रश्नों के उत्तर आ रहे होंगे। साथ में अब हम इन प्रश्न का हल भी करते हैं। लेखिका को चश्मा इसलिए लगाना पड़ा था क्योंकि वह रात में टेबल लैंप के सामने बैठकर पढ़ने से उनकी आँखें कमज़ोर हो गई थी और चश्मा लगाने के कारण उनके चचेरे भाई ने उन्हें लंगूर कहकर चिढ़ाना शुरू कर दिया था और साथ में एक शेर भी गाया जाने लगा था। कौन सा था वह शेर? देखते हैं। आँख पर चश्मा लगाया ताकि सूझे दूर की, यह नहीं लड़की को मालूम सूरत बनी लंगूर की। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ़, वह भी आपके संस्मरण से ही है। लेखिका अपने बचपन में कौन-कौन सी चीज़ें मज़ा ले लेकर खाती थी, उनमें से प्रमुख फलों के नाम लिखो। बच्चों, आपने यह संस्मरण पढ़ा है, आपने लेखिका के फल भी देखे हैं और उन चीज़ों के बारे में भी जाना है जिन्हें लेखिका मज़े ले लेकर खाया करती थी। तो आपके दिमाग में भी कुछ उत्तर आ रहे होंगे। मैंने भी आपके लिए कुछ उत्तर संस्मरण से ढूंढ कर लिखे हैं। चलते हैं उत्तर की तरफ़। लेखिका का बचपन में चॉकलेट और चने ज़ोर गरम अनारदाने का चूर्ण मज़े ले लेकर खाया करती थी। रस भरी, कसमल, काफल और चेस्टनट उनके प्रिय फल थे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ़, जो कि संस्मरण से आगे से है। लेखिका के बचपन में हवाई जहाज़ की आवाज़ें, घुड़सवारी, ग्रामोफोन और शोरूम में शिमला कालका ट्रेन का मॉडल ही आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें थी। आज क्या-क्या आश्चर्यजनक आधुनिक चीज़ें तुम्हें आकर्षित करती हैं, उनके नाम लिखो। बच्चों, आप लोगों को क्या करना है, आपने जब ये संस्मरण पढ़ा तो आपको यह भी पता है कि यह संस्मरण 1935-40 के आसपास की घटना है, जिसमें लेखिका ने अपने बचपन का जिक्र किया है। और उस समय जो उनको आश्चर्यजनक चीज़ें लगा करती थी वह ये सब ही थी, घुड़सवारी, ग्रामोफोन, हेलीकॉप्टर की आवाज़ें और शिमला कालका ट्रेन का मॉडल, ये सब उनके ज़माने की आधुनिक चीज़ें थी। अब आपको क्या करना है, आपको अपने आसपास देखना है और यह देखना है कि कौन-कौन सी आधुनिक चीज़ें हैं जो पहले नहीं हुआ करती थी और अब है और आपका ध्यान आकर्षित करती हैं। तो वो चीज़ें कुछ इस तरह रही होंगी। आज के समय की आधुनिक चीज़ें computer, internet, robot, mobile, metro train आदि ऐसी चीज़ें हैं जिनके प्रति हम ज़्यादा आकर्षित होते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो कि हमें अनुमान और कल्पना के आधार पर जिनका उत्तर देना है। यानी इन प्रश्नों का उत्तर संस्मरण पाठ के अंदर से नहीं मिलेगा, आपको अपनी कल्पना शक्ति का प्रयोग करना है और उत्तर देना है। सन 1935-40 के लगभग लेखिका का बचपन शिमला में अधिक दिन गुजरा। उन दिनों के शिमला के विषय में जानने का प्रयास करो। बच्चों, मैंने आपको यह पहले भी बताया था कि लेखिका का जन्म 1925 में हुआ था और लेखिका का बचपन शिमला में गुजरा था और वह समय था 1935 से 40 के बीच का। उस समय के शिमला के बारे में आपने इस संस्मरण में पढ़ा, आपके दिमाग में भी शिमला का थोड़ा सा कुछ चित्र उभरा होगा। हमें उस चित्र को दिखना है और लिखना है कि उस समय का शिमला कैसा रहा होगा। देखते हैं, लेखिका का बचपन अधिकांशतः शिमला में गुजरा। वहाँ रेस्टोरेंट, मॉल, अच्छी दुकानें आदि खुल गई थी। छोटी-छोटी पहाड़ियों से घिरा शहर, चढ़ाई चढ़कर गिरजा मैदान पहुंचना और उतरकर मॉल जाना, ये सभी घटनाएं सुखद थी। संध्या के समय धुंधलके में गहराते पहाड़, रिस्क पर बढ़ती रौनक, मॉल के दुकानों की चमक, स्कैंडल पॉइंट, ये सब शिमला की खूबसूरती की झलक दिखलाते हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो भी अनुमान और कल्पना पर ही आधारित है। लेखिका ने इस संस्मरण में सरवर के माध्यम से अपनी बात कहने की कोशिश की है, लेकिन सरवर का कोई परिचय नहीं दिया है। अनुमान लगाओ कि सरवर कौन हो सकता है। बच्चों, जब यह पाठ मैंने आपको पढ़ाया था तब मैंने सरवर के नाम के आगे गोला किया था और आपसे कहा था कि आपको इस प्रश्न का जवाब खुद ही लिखना है कि यह सरवर कौन है। आपसे बार-बार पूछा था, तो आपने भी यह पाठ पढ़कर थोड़ा कुछ अनुमान लगाया होगा और मैंने भी थोड़ा सा अनुमान लगाया है। लेखिका ने अपने संस्मरण में दो बार सरवर का नाम लिया है। कितनी बार लिया है बच्चों? दो बार। सरवर नाम के अलावा उस व्यक्ति के लिए कोई अन्य संबोधन का प्रयोग लेखिका ने नहीं किया है। बच्चों, लेखिका ने सरवर का सिर्फ नाम लिया है, उसके लिए कोई संबोधन नहीं किया है कि मैं भाई है, भतीजा है, फ्रेंड है, बेटा है, कौन है, यह उन्होंने नहीं बताया है।
अतः ऐसा लग रहा है कि सरवर कोई पत्रकार या उनका कोई लेखक मित्र रहा होगा जिसे वह अपनी जीवनी सुना रही हैं। बच्चों, आज आपने मेरे साथ इस पाठ पर आधारित अभ्यास प्रश्न हल किए और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको यह पाठ बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और आपने इस पाठ के अभ्यास प्रश्न भी मेरे साथ अच्छे से हल किए हैं। और इस पाठ के अगले भाग में मैं आपको भाषा की बात यानी भाषा की बात यानी आपकी व्याकरण हल करवाऊंगी। बच्चों, यह पाठ आपने अच्छे से पढ़ा। अगर आपको कोई भी परेशानी आती है तो आप यह वापस से पढ़िए एक बार, कोई भी समस्या आती है तो वह हल हो जाएगी। धन्यवाद बच्चों।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में सामाजिक विज्ञान विषय में मताधिकार की समानता।
बच्चों, आज हम अध्ययन करते हैं कक्षा सात की सामाजिक विज्ञान विषय का। इस सत्र से सामाजिक विज्ञान विषय में एनसीईआरटी पैटर्न लागू किया गया है, जिसके अंतर्गत सामाजिक विज्ञान विषय को तीन भागों में विभाजित किया गया है। और उन्हीं तीन भागों में से एक भाग जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं वह है सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन भाग दो। इसके अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे अध्याय नंबर एक के भाग नंबर एक का। अध्याय नंबर एक का नाम है समानता, और जो आज हम पढ़ेंगे उसका नाम है मताधिकार की समानता। इसमें इस भाग एक में हम मताधिकार की समानता और साथ में समानता के अर्थ को स्पष्ट करेंगे। हमारा भारत एक लोकतांत्रिक देश है और लोकतंत्र की प्रमुख विशेषता होती है समानता। लेकिन क्या आज धरातलीय स्तर पर जब हम देखते हैं हमारे आसपास के सामाजिक परिवेश में तो समानता नज़र आती है? आज भी हमारे समाज में काफ़ी सामाजिक और आर्थिक विषमताएं मौजूद हैं। तो इसको हम सर्वप्रथम एक चित्रकथा के माध्यम से समझेंगे। आगे चित्रकथा के अंतर्गत आपको विभिन्न लोगों की लाइन लगी हुई दिखाई दे रही है। चित्र के माध्यम से विभिन्न प्रकार के लोग खड़े हैं, विभिन्न पेशों से संबंधित, और वो एक ही लाइन में खड़े हैं, जिसमें कोई व्यापारी है, कोई बेरोजगार, मीडिया कर्मी, सरकारी अधिकारी, परामर्शदाता, गृहिणी, कारीगर, घरेलू कामगार, छात्र, व्यापारी, शिक्षिका, किसान, सभी तरह के लोग एक ही लाइन में खड़े हैं। बच्चों, ऐसी लाइन आपने विभिन्न प्रकार के जो चुनाव होते हैं, एमपी, एमएलए या पंचायतों के चुनाव, उनमें आपने देखी होगी। इस लाइन में किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं है, सभी लोग एक ही लाइन में खड़े हैं, क्योंकि सभी व्यक्तियों को एक वोट देने का अधिकार है। इसमें दो महिलाएं भी खड़ी हैं, जिनका नाम है कांता व सुजाता, दोनों घरेलू कामगार है। इन दोनों की कहानी के माध्यम से हम इस अध्याय को, भाग नंबर एक को शुरू करते हैं। इनकी कहानी के माध्यम से हम समझ पाएंगे कि क्या वास्तव में आज भी हमारे भारत में विभिन्न प्रकार की असमानताएं मौजूद नहीं है। तो चलो देखते हैं, इसको समझते हैं।
दोनों महिलाएँ हैं जो कांता और सुजाता दोनों लाइन में खड़ी हुई आपस में विचार कर रही है, चर्चा कर रही है और चर्चा के अंतर्गत कांता सुजाता से कह रही है कि देखो सुजाता, ये इसी लाइन में विभिन्न प्रकार के लोग खड़े हैं और सभी व्यक्तियों को एक वोट देने का अधिकार है और इसी लाइन में हमारे जो मालिक हैं अशोक जी जैन, वो भी इसी लाइन में खड़े हैं। किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नज़र नहीं आ रहा। जब सुजाता वोट करने जाती है, वो वोट कर लेती है, उसके बाद में वो कांता को आवाज़ लगाती है कि कांता आपकी बारी आई है, अब आप वोट करो। कांता जब वोट देने जाती है तो साथ में यह विचार करते हुए वोट करती है कि मैं तो उसी को वोट करूँगी जो हमारी कॉलोनी में पानी के पाइप लाने का वादा किया था। जब वोट करके दोनों बाहर आती हैं, तब उनके मालिक कांता जिस घर में काम करती है, उस घर के मालिक अशोक जी जैन कांता को मिलते हैं और कहते हैं कि इसके बाद में घर पे आना है। दोनों महिलाएँ वहीं पे खड़ी खड़ी बातें कर रही हैं और कांता अपनी सहेली सुजाता को कह रही है कि मेरी बच्ची गुड़िया बुखार से बहुत पीड़ित है और उसे अस्पताल लेकर जाना है, लेकिन उससे पहले मैं साहब के घर पे काम करने जाऊंगी और उनसे कुछ पैसे उधार लेकर बच्ची को हॉस्पिटल लेकर जाऊंगी। ऐसा कहने के बाद में कांता अपने घर जाती है, अपनी बच्ची को कुछ दवा पिलाती है और साथ में ये आश्वासन देती है कि शाम को हम हॉस्पिटल चलेंगे, अस्पताल चलेंगे। ऐसा कहने के बाद में जैसे ही वह अपने घर से निकलती है तो कि घर के बाहर जो पड़ी हुई गंदगी है उसको देखकर ये विचार करती है कि हमारे बच्चे बीमार नहीं होंगे तो क्यों नहीं होंगे, इतनी गंदगी जो कॉलोनी में पड़ी हुई है। यह विचार करती हुई वह अपने मालिक के घर पहुंचती है और अपने दैनिक जो रोज़मर्रा के काम है उन पे व्यस्त हो जाती है। आप चित्र में देख पा रहे होंगे कि उनके जो मालिक हैं वो काफ़ी धनाढ्य नज़र आ रहे हैं और साथ में उनकी मालकिन उनको झिड़क भी रही है कांता को कि कोनों को अच्छी तरह से साफ करो। काम करने के बाद में जब कांता अपनी मालकिन से पैसे मांगती है तो वो एक बार पुनः उनको झिड़कते हुए बोलती है कि कांता, समय से पहले पैसे मांगने की अपनी आदत को स्थायी मत बना लेना। पैसे लेकर जब वो घर जाती है, अपनी बच्ची को लेकर हॉस्पिटल जाती है, हॉस्पिटल में देखती है कि उसी के समान गरीब लोगों की लंबी लाइन लगी हुई है और उसी लाइन में वो भी खड़ी हो जाती है। तब उसके दिमाग में पुनः एक विचार आता है कि क्या हमारे अशोक जी जैन जो कि धनाढ्य परिवार से हैं, वो भी ऐसी लाइनों में लगते होंगे? उनका तो अच्छे अच्छे हॉस्पिटलों में इलाज होता है, उनके पास खूब पैसा है, तो वो ऐसी लाइनों में थोड़ी लगते होंगे। ये ऐसा विचार कौन कर रही है? कांता कर रही है।
तो बच्चों, आपके दिमाग में भी ऐसे विचार आ रहे होंगे इस कहानी को पढ़ने के बाद कि वास्तव में हमारे भारत में संविधान के समक्ष तो हम सब समान है, लेकिन धरातलीय स्थल पर जब हम देखते हैं तो काफ़ी प्रकार की असमानताएं हमें नज़र आती है। जैसे कि गरीब और गरीब होता जा रहा है और अमीर और भी अमीर होता जा रहा है हमारे भारत देश में। और ये भारत देश में ही नहीं है, विभिन्न देशों में ऐसा मिल जाता है। विभिन्न प्रकार की आर्थिक और सामाजिक विषमताएं विभिन्न देशों में देखने को मिलती है, लेकिन हमारे भारत में जो कि एक विकासशील देश है, वहाँ भी ये असमानताएं आज भी मौजूद है और विभिन्न प्रकार की असमानताएं मौजूद है। तो बच्चों, हम आगे मताधिकार की समानता से पहले एक बार पुनः कांता की कहानी को स्पष्ट करते हैं। कांता एक घरेलू कामगार है, वो एक झोपड़पट्टी वाली कॉलोनी में रहती है, जो कि नाली के पास में वो झोपड़पट्टी वाली कॉलोनी है। वहाँ काफ़ी गंदगी रहती है और कांता बहुत गरीब परिवार से है, जबकि वो जहाँ काम करने जाती है, अशोक जी जैन उनके मालिक हैं, वो काफ़ी धनाढ्य हैं। दोनों में काफ़ी अंतर है। उसके पास, कांता के पास अपनी बच्ची का इलाज कराने के लिए भी पैसे नहीं होते हैं, जबकि अशोक जी जैन के पास काफ़ी पैसा है। तो हमने इस कहानी के माध्यम से ये समझा कि आज भी हमारे भारत में विभिन्न प्रकार की असमानताएं हैं और इन असमानताओं को दूर करने के लिए सरकार को और खुद लोगों को भी आगे आना पड़ेगा और अपनी मानसिकता को भी बदलना पड़ेगा। आगे हम मताधिकार की समानता पर चर्चा करते हैं कि मताधिकार की समानता हमारे संविधान के अंतर्गत हमें प्रदान की गई है। उसके अंतर्गत सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार को अपनाया गया है। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का मतलब है कि कोई भी व्यक्ति जो 18 वर्ष का हो चुका हो उसे वोट देने का अधिकार है। वह चाहे अमीर हो, गरीब हो, किसी भी जाति, धर्म, वंश, लिंग से हो, उसके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है। उसको वोट देने का अधिकार है और सभी व्यक्तियों को एक वोट देने का अधिकार है। वह चाहे कितना बड़ा अधिकारी अधिकारी हो, कितने भी बड़े सामाजिक पृष्ठभूमि से उस वो हो, सभी व्यक्तियों को एक वोट देने का अधिकार है। तो इसे कहते हैं सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। और साथ में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार समानता के विचार पर आधारित है। लेकिन क्या क्या समानता हमारे देश में विद्यमान है? जैसे कि हमने कहानी, कांता की कहानी के माध्यम से समझा, आज भी विभिन्न प्रकार की असमानताएं अभी भी हमारे समाज में मौजूद है। इसको हमने कांता की कहानी से समझा और कांता के मन में समानता के अर्थ के बारे में शंका होने लगी, ऐसा क्यों? जैसा कि हमने कहानी को चित्र के माध्यम से देखा, समझा कि ऐसा क्यों हुआ कांता के मन में। कांता के मन में ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वो बहुत गरीब थी और उसके पास विभिन्न प्रकार के संसाधन नहीं थे।
तो बच्चों, आप भी ऐसी कल्पना कर सकते हो कि आप कांता की जगह अपने आप को रख कर देख सकते हो और समाज में विभिन्न प्रकार के असमानताओं को महसूस करके अपनी नोटबुक में लिख सकते हो कि आज भी हमारे समाज में विभिन्न प्रकार की असमानताएं किस किस प्रकार की मौजूद है। उम्मीद है कि आज आपको अध्याय नंबर एक के भाग नंबर एक का जो ये वीडियो है ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में इसी अध्याय के भाग दो के अंतर्गत मिलेंगे। नमस्कार।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में सामाजिक विज्ञान विषय में असमानता व मानवीय गरिमा का मूल्य।
आज हम इसी अध्याय समानता के अंतर्गत भाग नंबर दो का अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसका नाम है असमानता व मानवीय गरिमा का मूल्य। हम सब जानते हैं कि हमारे भारत में आज भी कई प्रकार से भेदभाव किया जा रहा है। उन्हीं असमानताओं के बारे में हम चर्चा करेंगे। उसमें सर्वप्रथम हम लेते हैं जातिगत व्यवस्था। आज भी पुरातन काल से चली आ रही जातिगत व्यवस्था से हम उबर नहीं पाए हैं। पुरातन काल से चली आ रही चार वर्ग हमारे समाज में बने थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। लेकिन आज भी जातिगत आधार पे विभिन्न प्रकार के भेदभाव जो समाज में किए जा रहे हैं, वो आप विभिन्न समाचार पत्रों और टेलीविज़नों के माध्यम से देख पा रहे हो और सुन पा रहे हो। जात पात की गहरी खाई जनता गिरी निकल नहीं पाई। इसके माध्यम से आप समझ सकते हो कि आज भी जात पात हमारे समाज में कितनी गहरी पैठ बना चुका है और उसके आधार पर काफ़ी भेदभाव हमको देखने को मिल जाता है। और यह खासकर ग्रामीण इलाकों में ज़्यादा मिलता है, शहरी क्षेत्रों में बहुत नगण्य होता है। लेकिन फिर भी शहरी क्षेत्र के लोगों के दिमाग में भी जाति व्यवस्था एक व्यवहारिक विज्ञापन के आधार पर आप देख सकते हो। इसके माध्यम से आप पता लगाओगे कि इसमें भी जातिगत आधार पर विवाह का विज्ञापन दिया गया है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि शहरी क्षेत्रों के जो लोग हैं उनके दिमाग में भी जातिगत व्यवस्था अभी भी बनी हुई है। आगे हम देखते हैं इसको एक कहानी के माध्यम से। एक दलित बच्चा है ओम प्रकाश वाल्मीकि, उसकी कहानी के माध्यम से जो समाज में और प्रकार के विभिन्न प्रकार के जो भेदभाव हो रहे हैं उनको हम समझ पाएंगे। अब सर्वप्रथम दलित पर हम चर्चा करते हैं कि दलित शब्द ऐसे लोग अपने आप को संबोधित करने के लिए करते हैं जो कि निचली जाति के कहे जाते हैं। और दलित का सीधा सीधा अर्थ होता है कुचला हुआ या टूटा हुआ। ये लोग यह दर्शाने की कोशिश करते हैं कि अतीत में हमारे साथ बहुत बुरा हुआ और आज भी हो रहा है। ये कौन करते हैं? दलित। दलित इसलिए अपने साथ दलित शब्द को जोड़ते हैं। अब इसको हम दो कहानियों के माध्यम से समझ पाएंगे। सर्वप्रथम लेते हैं दलित बच्चे की कहानी, जो कि ओम प्रकाश वाल्मीकि जी थे, जो कि 1950 से 2013 तक रहे। इन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी जिनका नाम था जूठन, जो कि आप चित्र में देख पा रहे हो उस किताब का मुख पृष्ठ। इसमें इन्होंने अपना संस्मरण लिखा।
इनके साथ जो भेदभाव किया गया स्कूल में, उन्होंने इस आत्मकथा में उसको लिखा। तो चलो हम इस दलित बच्चे की कहानी पर चर्चा करते हैं। ओम प्रकाश वाल्मीकि जी एक दलित बच्चे थे और एक विद्यालय में पढ़ने जाते थे, लेकिन उस विद्यालय में उनके साथ जातिगत आधार पर बहुत भेदभाव किया जा रहा था। उनको क्लास में पीछे बिठा दिया जाता, जहाँ से उनको आसानी से बोर्ड भी दिखाई नहीं देता था और साथ में अध्यापकों द्वारा उसके, उनके साथ मारपीट की जाती थी। एक दिन उनके प्रधानाध्यापक ने उनको पूरे स्कूल के ग्राउंड और विद्यालय की सफाई करने का जिम्मा सौंपा। छोटा बच्चा था और पूरे विद्यालय की और ग्राउंड की सफाई करना उसके लिए असंभव लग रहा था, लेकिन फिर भी डर के मारे पूरे विद्यालय की साफ सफाई और स्कूल की साफ सफाई करने में जुट गए और पूरा धूल में सन गए हो। और ऐसा करते हुए भी टीचरों और दूसरे बच्चे हैं ना, दूसरी जाति के बच्चों के द्वारा उनको विद्यालय की खिड़कियों या दरवाज़ों से झांक झांक के देखा गया। तो इससे उनके आत्मसम्मान को बहुत बड़ी ठेस लगी। वो मन ही मन सोचने लगे, क्या मैं अन्य बच्चों से अलग हूँ? मेरे साथ ऐसा व्यवहार क्यों हो रहा है? जब वो झाड़ू निकाल रहे थे तो पास में से उनके पिताजी गुजर रहे थे। उन्होंने देखा कि मेरे बच्चों, मेरे बच्चे के साथ स्कूल में भेदभाव किया जा रहा है, उससे झाड़ू लगाई जा रही है। तो वो प्रधानाध्यापक के पास गए और उनसे पूछा कि आप ऐसा क्यों हो रहा है, दोनों के बीच में कहाँ सुनी हो गई। तब उन्होंने कहा कि मेरे बच्चे के साथ ऐसा सलूक नहीं होगा और दूसरे बच्चे भी यहीं आएंगे और हमको संविधान के अंतर्गत, समानता के अंतर्गत मूल अधिकार मिला हुआ है और आप हमारे साथ असमानता का व्यवहार नहीं कर सकते। तो हमने पढ़ा कि आज भी हमारे समाज में विभिन्न प्रकार के भेदभाव देखे जा सकते हैं। इसी प्रकार की दूसरी कहानी है श्री और श्रीमती अंसारी जी की, जो कि एक किराए का मकान लेना चाहते थे किसी शहर में। तो सर्वप्रथम वो एक प्रॉपर्टी डीलर के पास जाते हैं और उनसे कहते हैं कि हमारे को किराए का कमरा चाहिए। वो विभिन्न कॉलोनियों में उनको कमरा दिखाने ले जाते हैं, लेकिन जैसे उनका नाम सुनते हैं, उनके धर्म के बारे में जानते हैं, अंसारी जी जो कि एक मुस्लिम परिवार से थे, और यह कहकर कमरा देने से मना कर देते हैं कि आप तो मांसाहारी हो, हम मांसाहारी लोगों को कमरा नहीं देते हैं। जबकि अंसारी दंपति यह देखकर अचंभित रहते हैं कि उन लोगों के पास में ही मांसाहारी दुकान होती है, फिर भी उनके साथ ऐसा भेदभाव क्यों हो रहा है। अब प्रॉपर्टी डीलर उनको यह सुझाव देते हैं कि आप अपना नाम दूसरा रख लीजिए। इससे उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंचती है कि हम ऐसा क्यों करें, हम क्या अन्य मनुष्य से अलग है क्या, हम भी उनके उनके समान ही हैं, फिर भी हमारे साथ ऐसा बर्ताव क्यों किया जा रहा है। काफ़ी प्रयास करने के बाद में एक महीने के बाद में उनको कमरा किराए पे मिला। इन दो कहानी के माध्यम से हम समझ पाए कि उनके साथ किस तरह से असमानता का व्यवहार किया गया।
अब है मानवीय गरिमा का मूल्य। जैसा कि दोनों कहानियों के माध्यम से हम समझ पाए कि दोनों के साथ में असमानता का व्यवहार किया गया, इससे उनके आत्मसम्मान को ठेस पहुंची। हमने यहाँ पढ़ा ओम प्रकाश और अंसारी जी की कहानी। इससे आप समझ गए होंगे कि कुछ लोगों के साथ असमानता का व्यवहार इस वजह से किया जा सक, किया जाता है कि वो किसी दूसरे धर्म के हैं, जाति के हैं, वंश से हैं, अमीर है या गरीब है। इस वजह से उनसे असमानता का व्यवहार किया जाता है। इन दोनों के साथ भी असमानता का व्यवहार जातिगत और धर्मगत कारणों से हुआ। किन के साथ? अंसारी जी और ओम प्रकाश जी के साथ भी धर्मगत और जातिगत आधार पर भेदभाव देखने को मिला। जिन लोगों के साथ असमानता का व्यवहार होता है उनके सम्मान को ठेस पहुंचती है, उनके सम्मान को चोट पहुंचती है। जैसा कि हमने देखा, वो दोनों अपने आप को ऐसा ही महसूस कर रहे थे और ये सोच रहे थे कि क्या हम दूसरे लोगों से अलग हैं जो हमारे साथ इस प्रकार का व्यवहार किया जा रहा है। तो बच्चों, आपको भी अंसारी जी की जगह और ओम प्रकाश वाल्मीकि की जगह अपने आप को रख कर देखना है और ये महसूस करना है कि अगर आपके साथ ऐसा ऐसा घटित हुआ होता तो आपको कैसा महसूस होता, और इसको आप नोटबुक में भी लिख सकते हो। आगे हम देखते हैं कि इनके साथ ऐसा व्यवहार नहीं होना चाहिए था। ये भी उसी सम्मान और गरिमा के हकदार थे जो अन्य लोग होते हैं। इसको हम एक चित्र के माध्यम से और समझते हैं। सामने आपके सामने चित्र दिया गया है। ये एक उन्नीस सौ पिचहत्तर में एक फिल्म बनी थी, दीवार फिल्म, उसके कुछ दृश्य हैं। आप देख पा रहे हो कि एक बच्चा बूट पॉलिश कर रहा है इसमें, और दो व्यक्ति उसके पास बूट पॉलिश करवाने आते हैं। बच्चा उसकी बूट पॉलिश करता है और फिर उससे पैसे मांगता है। उनमें से एक आदमी उसको पैसे फेंक के देता है, पैसे नीचे गिर जाते हैं। बच्चा ये कहता है कि मेरे को सम्मान के साथ पैसे नीचे से उठा के हाथ में दीजिए। वो देखकर, वो लोग देखकर दोनों लोग बड़े अचंभित होते हैं कि बच्चे में भी सम्मान की भावना है। वो पैसे उठा के उनको हाथ में देते हैं। तो आपने इस दृश्य से देखा कि सभी को सम्मान की आवश्यकता होती है, सभी उसी सम्मान और गरिमा के हकदार होते हैं जो अन्य लोग होते हैं। सभी को सम्मान के साथ जीने का हक हमारा संविधान हमें प्रदत्त करता है। तो आज के इस अध्याय के अंतर्गत हम पढ़ पाए, समझ पाए कि असमानताएं हमारे समाज में किस प्रकार से विद्यमान है और साथ में हमें मानवीय गरिमा का मूल्य की किस तरह से पालना करनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो के द्वारा आप भाग दो के अंतर्गत आप समझ पाए होंगे भारत में विभिन्न प्रकार की असमानताएं और मानवीय गरिमा का मूल्य को। नेक्स्ट वीडियो में भाग तीन के अंतर्गत हम पढ़ेंगे भारतीय लोकतंत्र में समानता।
नमस्कार।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन विषय में भारतीय संविधान अध्याय से भारतीय संविधान परिचय लक्षण भाग दो।
बच्चों, हम पढ़ रहे हैं भारतीय संविधान और भारतीय संविधान के भाग प्रथम के तहत हमने पढ़ा कि संविधान किसे कहते हैं और किसी भी देश के लिए संविधान की ज़रूरत क्यों होती है, यानी संविधान बनाने के जो प्रमुख उद्देश्य होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। इन सब का हमने पहले अध्याय में, पहले भाग में अध्ययन कर लिया है। आपने अगर ये अध्ययन नहीं किया है तो आप इसका प्रथम जो भाग है उसको जरूर देखिए। आज हम बात कर रहे हैं भारतीय संविधान के भाग दो का और इसके तहत हम पढ़ेंगे कि भारतीय संविधान के मुख्य मुख्य कौन-कौन से बातें हैं, यानी भारतीय संविधान की जो संविधान सभा ने संविधान का निर्माण किया था उसकी प्रक्रिया क्या रही और भारतीय संविधान के प्रमुख लक्षण या फिर आयाम कौन-कौन से हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आपने हमारे अतीत नामक पुस्तक में यानी इतिहास में पढ़ा होगा कि भारत में अंग्रेजों का शासन जब था तो उस दौरान भारतीयों की जो स्थिति थी वो सही नहीं थी, यानी भारतीयों के साथ में अंग्रेजों द्वारा जो व्यवहार किया जा रहा था वो सही नहीं था और इस व्यवहार के विरोध में भारतीयों ने बहुत बार आंदोलन किए और इसे कहा जाता है राष्ट्रीय आंदोलन। यानी भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की अगर हम बात करते हैं तो इसकी शुरुआत होती है 19वीं सदी में, यानी हम कहते हैं अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी उस क्रांति के पश्चात भारतीयों ने लगातार अंग्रेजों की सत्ता के विरोध में आंदोलन किए। बच्चों, इस लंबी अवधि में कई ऐसे दशक गुजरे और उन दशकों के अंतर्गत जो भारत के राष्ट्रवादी लोग थे उन्होंने भारत के स्वतंत्र रूप की जो कल्पना की उसके लिए काफ़ी सारा विचार किए और जो अनुभव उन्होंने अंग्रेजों की सत्ता से प्राप्त किए थे उन अनुभवों के आधार पर ही उन्होंने भारतीय के एक स्वतंत्र रूप की कल्पना की। बच्चों, इसमें क्या था कि जो औपनिवेशिक काल था उसमें राष्ट्रवादियों ने जो अनुभव किए थे उसके आधार पर उन्होंने कुछ कल्पना की, जिसमें था कि स्वतंत्र भारत को एक लोकतांत्रिक देश होना चाहिए। कैसा देश होना चाहिए? लोकतांत्रिक। क्योंकि भारत में जब अंग्रेज आए थे उससे पहले हमारे देश में कैसी शासन व्यवस्था थी? राजतंत्रात्मक, यानी राजाओं के द्वारा राज किया जाता था। तो राष्ट्रवादियों ने देखा कि राजाओं का शासन यहाँ पर नहीं होना चाहिए, दोबारा वो शासन व्यवस्था नहीं आनी चाहिए, इसलिए स्वतंत्र भारत हमारा कैसा होगा? लोकतांत्रिक होगा। लोकतांत्रिक का मतलब समझते हैं जहाँ पर जनता सरकार का चुनाव करती है और सरकार ही पूरे देश का शासन चलाती है। दूसरी बात राष्ट्रवादियों ने सोची कि प्रत्येक नागरिक को समानता
प्राप्त हो। यानी जब भारत आज़ाद होगा तो उस वक्त सभी नागरिक समान होंगे। क्यों? क्योंकि ब्रिटिश शासनकाल में सब लोगों ने ये बहुत ही कटु अनुभव इकट्ठा किया था कि सामान्य जनता के साथ में बहुत दुराचार हो रहा था, इसलिए हमारा जो देश होगा वहाँ पर नागरिकों के साथ में समानता होगी। और तीसरी बात, सभी को सरकार की हिस्सेदारी का अधिकार होगा। बच्चों, अंग्रेजी सरकार में क्या हो रहा था कि कुछ गिने चुने अंग्रेज थे जो कि पूरे देश को चला रहे थे। सामान्य जनता को उनके कानूनों में, उनके नियमों में, उनके किसी भी तरीके की कोई भी कार्यप्रणाली में हस्तक्षेप देने की अनुमति नहीं थी। यानी उन लोगों के द्वारा पूरे देश को चलाया जा रहा था, जिससे सामान्य लोगों की बात का कोई भी औचित्य नहीं निकल पा रहा था और वो लोग लगातार अत्याचार सहन कर रहे थे। तो ऐसी स्थिति में जो हमारे राष्ट्रवादी थे उन्होंने सरकार के चुनाव में सभी लोगों को हिस्सेदारी देने की बात सोची। तो इनके आधार पर ही बच्चों, इन परिकल्पनाओं के आधार पर ही भारत के संविधान का निर्माण किया गया। तो चलिए देखते हैं वो प्रक्रिया क्या है, भारतीय संविधान सभा के निर्माण की प्रक्रिया, यानी संविधान सभा किस प्रकार से बनी। बच्चों, सबसे पहले 1934 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने संविधान सभा के गठन की मांग की। 1934 में सबसे पहले जो हमारी कांग्रेस थी, एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, एक भारत का सबसे बड़ा दल था, उसने यह बात रखी कि हमें क्या चाहिए, संविधान सभा का गठन करना है। लेकिन बच्चों, इसमें एक बात थी कि ये जो मांग थी वो स्वतंत्र संविधान सभा की नहीं थी, बल्कि एक अंतरिम संविधान सभा की मांग थी। अंतरिम संविधान सभा से क्या मतलब है? यानी अंग्रेजों के द्वारा जो नियमों की रूपरेखा बनाई गई है उसी में कुछ फेर बदल करके उसको यों की यों हमारे देश के लिए लागू कर देना। ये बात 1934 में मांग की थी। लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध जब हुआ 1945 के दौरान, तब क्या हुआ, भारतीयों ने यह माना कि हमें अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए नियमों का भारत में लागू करना नहीं है, बल्कि क्या चाहिए, भारतीय लोगों के लिए जो नियम बनाए जाएंगे वो भारतीयों के द्वारा ही बनाए जाएंगे। यानी स्वतंत्र रूप से भारतीय संविधान सभा के गठन की मांग की। कब? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। ठीक है, इसके बाद अंग्रेजों ने जब इस मांग को, इस प्रस्ताव को मंजूर किया तो दिसंबर 1946 से संविधान सभा के गठन का कार्य प्रारंभ हुआ। कब से? दिसंबर 1946 से। और इसके अंदर 299 सदस्यों ने संविधान सभा के अंदर अपनी अपनी भागीदारी दी। और इनके अध्यक्ष कौन थे? इनके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। बच्चों, इसमें आपको एक बात ध्यान रखनी है कि जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे वो हमारी संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे।
अगर हम स्थायी अध्यक्ष की बात करते हैं तो वो तो हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। लेकिन इससे पहले अस्थायी अध्यक्ष भी बनाए गए थे और अस्थायी अध्यक्ष किसे बनाया गया था? अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था सच्चिदानंद सिन्हा को। यानी जब हमारे संविधान का प्रारंभ हुआ था तो पहले अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया था, उसके बाद में स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। परीक्षा में बहुत बार ऐसा प्रश्न आता है कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे और अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना है। स्थायी अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और जो अस्थायी अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ठीक है, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान निर्माण का कार्य क्या हो गया? पूरा हो गया। यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने संविधान पूरा लिख लिया। समझ में आया? और इसको हमें लागू कब ने कब किया हमने? 26 जनवरी 1950 को भारत के सभी हिस्सों में इस संविधान को लागू किया गया, सिर्फ जम्मू कश्मीर को छोड़ के। तो बच्चों ये आपको दोनों तिथियां याद रखनी है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को तो हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था और लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को, यानी जिसे हम गणतंत्र दिवस के रूप में भी मनाते हैं। ठीक है, संविधान सभा के निर्माण में कितना समय लगा बच्चों? इसके निर्माण में समय लगा 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन का समय। यह तिथि आपको याद रखनी है, यह समय अवधि भी याद रखनी है कि हमारा जो संविधान निर्माण था वो लगभग 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन में पूरा हुआ। आप इनको याद रखिए, 26 नवंबर बहुत ही महत्वपूर्ण तिथि है, 26 जनवरी 1950 और ये समयावधि 2 वर्ष 11 माह और 18 दिन। बच्चों इसके साथ ही आपको यहाँ पर एक तस्वीर दिख रही है जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, जिन्हें बाबा साहेब भी कहा जाता है। ये जो अंबेडकर हैं इनको भारतीय संविधान का जनक और प्रमुख कर्णधार कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्हीं के द्वारा जो पूरे संविधान का प्रारूप था वो प्रारूप बनाया गया था। यानी ये क्या थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। कौन अध्यक्ष थे प्रारूप समिति के? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। यानी पूरी ड्राफ्टिंग कमेटी थी, उसको, उसके जो अध्यक्ष थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसलिए पूरे संविधान का कर्णधार इन्हें कहा जाता है। बच्चों यहाँ पर आप एक और तस्वीर देख रहे हैं जिसके अंदर संविधान सभा के जो सदस्य हैं वह हस्ताक्षर कर रहे हैं। वह किस पे हस्ताक्षर कर रहे हैं? वो हमारे संविधान के ऊपर हस्ताक्षर कर रहे हैं। और ये तिथि कौन सी है? जब हमारे संविधान की अंतिम बैठक हुई थी। और अंतिम बैठक हमारे संविधान की कब हुई थी? हमारे संविधान की अंतिम बैठक हुई थी 24 जनवरी 1950 को, यानी दो दिन बाद हमारा संविधान लागू होने वाला था, उससे दो दिन पूर्व 24 जनवरी को हमारे संविधान की जो अंतिम बैठक हुई थी, यह उसी का आपको चित्र ये दिखाई दे रहा है। यह तस्वीर जिसके अंदर संविधान सभा के जो सदस्य है वो आखिरी रूप से संविधान के ऊपर अपने हस्ताक्षर कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, देखो जब हमारा संविधान बना तो वो 1946 में ही शुरू हो गया था। उस दौरान तो भारत आज़ाद नहीं हुआ था। भारत आज़ाद कब हुआ? 1947 में। उस वक्त हमारा संविधान बन रहा था, यानी कि जब संविधान बन रहा था बच्चों, उस दौरान भारत में बहुत सारी ऐसी समस्याएं थी जो बार-बार संविधान निर्माण, निर्माण करने वाले जो सदस्य थे उनके मस्तिष्क में आ रही थी। वो समस्याएं कौन-कौन सी थी? पहला तो था कि 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ तो पाकिस्तान को भारत से दूसरे हिस्से में बांट दिया गया, यानी कि भारत का क्या हो गया, विभाजन हो गया। इस विभाजन से क्या हुआ कि कुछ लोग जो थे वो भारत से पाकिस्तान में चले गए, उनके कुछ लोग भारत में ही रह गए और भारतीयों के कुछ लोग पाकिस्तान में चले गए। इसलिए क्या हुआ कि जो लोग थे उनकी सामाजिक स्थिति बहुत कमज़ोर हो गई। साथ ही आपको ये तो ध्यान था कि अंग्रेजों ने हमारा बहुत शोषण किया था, इसलिए आर्थिक स्थिति हमारी पहले से ही कमज़ोर थी। इन दोनों स्थितियों के होने से जो भारतीय संविधान निर्माण करता थे उनके मस्तिष्क में ये बात आ रही थी कि जो हम संविधान बनाएं उनमें ऐसे नियमों को अधिक महत्व दें जो कि भारतीयों की सामाजिक और आर्थिक दोनों स्थितियों को मजबूत करके ही भारत का विकास करे। समझ में आ रहा है? तो इसी आधार पर भारत के कुछ लक्षण निर्धारित किए गए, कुछ आयाम बनाए गए और उनके आधार पर भारत की शासन व्यवस्था का निर्धारण किया गया। तो वो आयाम कौन-कौन से हैं? भारतीय संविधान के मुख्य आयाम या लक्षण हैं संघवाद, संसदीय शासन पद्धति, शक्तियों का बंटवारा, मौलिक अधिकार और धर्मनिरपेक्षता। बच्चे ये जो पांच आयाम हैं इनको हम स्तंभ भी कह सकते हैं जिनके ऊपर हमारा पूरे भारत का संविधान टिका हुआ है। संघवाद, संसदीय शासन पद्धति, शक्तियों का बंटवारा, मौलिक अधिकार और धर्मनिरपेक्षता। चलिए इनको एक एक करके हम पढ़ते हैं। संघवाद कहते हैं देश में एक से ज़्यादा स्तर की सरकारों का होना, यानी कि जब देश एक सरकार के तहत काम न करके अन्य सरकारों के माध्यम से कार्य करता है तो उसे संघवाद कहते हैं। देखिए हमारा भारत जो है उसमें तीन स्तर से सरकारें कार्य करती है। पहली है केंद्रीय स्तर। केंद्रीय स्तर में आपने देखा होगा कि जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, उनके माध्यम से सरकार का कार्य चलाया जाता है, यानी पीएम जो होते हैं वो कार्य करते हैं। राज्य सरकारें, राज्य सरकार हमारे राजस्थ भारत के अंदर बहुत सारी अपने अपने राज्यों में सरकारें हैं और इन सरकारों के माध्यम से कार्य होता है। तो यहाँ पर काम कौन करता है? सीएम करता है, यानी मुख्यमंत्री करते हैं। और राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। ठीक है, इसके नीचे जो तीसरी हमारी तीसरा स्तर होता है वो होता है पंचायती राज संस्थाओं का। पंचायती राज संस्थाएँ शासन कहाँ करती हैं? ग्रामीण स्तर पर, यानी ग्रामीण स्तर पर छोटे-छोटे हिस्सों में गांवों को और पंचायतों को निर्धारित करके, बंटवारा करके उनका शासन किया जाता है पंचायती राज संस्थाओं के तहत। तो इस तरीके से भारत को कितने स्तरों में बांटा गया है? केंद्र सरकार, राज्य सरकार और पंचायती राज संस्थाओं के रूप में तीन स्तरों में विभाजित किया गया है। बच्चों, जो ये सरकारें होती हैं इनके जो कार्य क्षेत्र होता है उनका भी बंटवारा किया जाता है, यानी ये जो सरकारें होती है अपना अपना कार्य बांटकर काम करती हैं और इनके कार्यों को बांटने के लिए हमारे संविधान में तीन सूचियां बनाई गई हैं। कितनी सूचियां बनाई गई हैं? तीन सूचियां बनाई हैं। कौन-कौन सी हैं? पहली है संघ सूची, दूसरी है राज्य सूची और तीसरी है समवर्ती सूची। ठीक है, संघ सूची में वो कानून होते हैं, यानी वो विषय होते हैं जिन पे कानून कौन बनाता है? केंद्र सरकार बनाती है। यानी केंद्र सरकार जिन विषयों पर कानून बनाती है वो विषय कौन सी सूची में आते हैं? संघ सूची में। ठीक है, राज्य सूची में वो विषय आते हैं जिनमें कानून कौन बनाते हैं? राज्य सरकारें कानून बनाती हैं। ठीक है, और तीसरी जो सूची है वह सूची है जिसके अंदर राज्यों का भी क्या होता है? मत होता है और केंद्र का भी, यानी समवर्ती सूची वो होती है जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों आपस में मिलकर कानून बनाते हैं। बच्चों, आपने, आपको पता हो तो शिक्षा जो है, शिक्षा जो विषय है वह कौन सी सूची का विषय है? समवर्ती सूची का। यानी जो शिक्षा में जो भी कानून बनाए जाते हैं उनमें अपने अपने राज्यों का भी मत होता है और सरकार जो केंद्र सरकार होती है उसके द्वारा भी कानूनों का निर्माण किया जाता है। तो इस प्रकार से कार्य क्षेत्रों का बंटवारा किसके तहत किया गया है? संघवाद के तहत। समझ में आया? संघवाद के अंतर्गत क्या होता है? स्तरों के अंदर सरकारें होती है और उनके अपने अपने कार्य विभाजित होते हैं। ठीक है, दूसरा हमारा है संसदीय शासन पद्धति। संसदीय शासन पद्धति से तात्पर्य होता है सरकार के सभी स्तरों पर प्रतिनिधियों का चुनाव जनता द्वारा किया जाता है। यानी संसदीय शासन पद्धति के तहत जनता के द्वारा वोटिंग के माध्यम से प्रतिनिधि चुने जाते हैं और वो प्रतिनिधि संसद में जाकर कार्य करते हैं और पूरे देश का शासन चलाते हैं। यहाँ पर आप एक तस्वीर देख सकते हैं, यहाँ पर लोग कतार में खड़े होकर क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं बच्चों, यहाँ पर मतदान कर रहे हैं, यानी वोटिंग कर रहे हैं। और वोटिंग के तहत हमें एक अधिकार प्राप्त है जिसे हम सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार कहते हैं। एक राजनीतिक अधिकार है। सार्वभौमिक का मतलब होता है सभी लोग, यानी देश के अंदर जितने भी लोग रहते हैं वो सभी। वयस्क का मतलब होता है जिसकी आयु यानी जिस जो 18 वर्ष से अधिक हो तो उसको कहते हैं वयस्क। और मताधिकार का मतलब मतलब होता है यानी उसको वोट देने का या वोट डालने का अधिकार होता है। यानी बिना किसी भेदभाव के देश के सभी वयस्कों को मताधिकार व सरकार की भागीदारी निभाने का अधिकार है। इस अधिकार के तहत दो बातें कही गई हैं बच्चों। पहला मताधिकार यानी वोट डालने का अधिकार होता है, और दूसरा सरकार में भागीदारी निभाने का। सरकार की भागीदारी निभाने का तात्पर्य है यानी कि कोई भी व्यक्ति जो अपनी 18 वर्ष से अधिक उम्र पूरी कर चुका है वह चुनाव लड़ सकता है, यानी कि किसी भी पद के लिए वह प्रत्याशी हो सकता है। तो ये दोनों अधिकार हमें संसदीय शासन पद्धति के तहत प्राप्त हैं और इस आधार पर भारत में संसद कानून बनाती है और उसको लागू किया जाता है। अगला हमारा है शक्तियों का बंटवारा। तीसरे स्तंभ के अंतर्गत, तीसरे आयाम के अंतर्गत शक्तियों को तीन भागों में बांटा गया है, यानी तीन अंग हैं। पहला है विधायिका, दूसरा है कार्यपालिका और तीसरा है न्यायपालिका। बच्चों, विधायिका को संसद भी कहा जाता है या व्यवस्थापिका भी कहा जाता है। विधायिका का कार्य क्या होता है? विधायिका का कार्य होता है कानून व नीतियों का निर्माण करना। और विधायिका में सदस्य कौन होते हैं बच्चों? जिनको जनता प्रतिनिधि के रूप में चुनती है, वो सभी सदस्य इसके हिस्से होते हैं और ये कानून बनाते हैं और नीतियों का निर्माण करते हैं। ठीक है, कार्यपालिका के अंतर्गत वो समूह होता है कार्यपालिका जो नीतियों को लागू करता है, साथ में क्या करता है, पूरे देश का शासन चलाता है। और अंत में न्यायपालिका जो होती है वो न्याय, जो ये जो सत्ता में बैठे हुए लोग होते हैं, इन सत्ताधारियों के जो शक्ति होती है उनके दुरुपयोग से रोकने के लिए न्यायपालिका बनाई गई है। साथ ही जो सामान्य लोग होते हैं उनके जो मौलिक अधिकार होते हैं उनकी रक्षा भी कौन करती है, न्यायपालिका करती है। यानी न्यायपालिका सत्ता के दुरुपयोग से हमारी रक्षा करती है, साथ ही सामान्य लोगों को न्याय प्रदान करती है। बच्चों, एक बात ये भी है कि ये जो तीनों अंग हैं इनकी जो कार्य कर और शक्तियां हैं वो अलग-अलग विभाजित है, यानी कि इनकी अपनी-अपनी शक्तियों को अलग-अलग बांटा गया है। तो ऐसा भी तो हो सकता है कि ये अपनी शक्तियों का दुरुपयोग करें तो इससे क्या होगा? इससे तो भाई शासन में क्या होगा? मतभेद और शासन में बहुत सारी कमी आ जाएँगी। इसीलिए ये जो एक अंग होते हैं, ये सभी एक दूसरे पे क्या करते हैं? अंकुश लगा के रखते हैं। क्या करते हैं? एक दूसरे पर अंकुश लगते हैं, लगा के रखते हैं। चलो देखते हैं। संविधान में सरकार की किसी भी शाखा द्वारा सत्ता के दुरुपयोग को रोकने के लिए प्रावधान किया गया है कि इन सभी अंगों की जो शक्तियाँ होंगी वो एक दूसरे से क्या होंगी? अलग होंगी। प्रत्येक अंग दूसरे अंग पर क्या रखेगा? अंकुश रखेगा, जिससे क्या होगा? इस तरह तीनों अंगों के बीच सत्ता का क्या बना रहेगा? संतुलन बना रहेगा। यानी सत्ता का क्या? संतुलन बना रहेगा। बच्चों, प्रश्न आता है कि सत्ता का संतुलन किस प्रकार बनाए रखा जाता है? तो इसके लिए हमें उत्तर देना है कि जो हमारे भारत में तीन अंग हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, ये आपस में एक दूसरे पर अंकुश लगा के रखते हैं, जिससे सत्ता का संतुलन बना रहता है। तो इस प्रकार बच्चों, आज हमने ये जो भारत के प्रमुख लक्षण थे भारतीय संविधान के, भारतीय संविधान के प्रमुख लक्षणों के बारे में हमने तीन लक्षणों की चर्चा की, जिसके तहत हमने कौन-कौन सी चीज़ें देखी। पहला देखा हमने संघवाद, दूसरा हमने पढ़ा संसदीय शासन पद्धति और तीसरा हमने पढ़ा शक्तियों का बंटवारा। आगे हम पढ़ेंगे मौलिक अधिकार और धर्मनिरपेक्षता। ठीक है, तब तक के लिए बने रहिए। धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में हिंदी विषय में वसंत एक बुक से बचपन भाग तीन, कक्षा सात में सामाजिक विज्ञान विषय में मताधिकार की समानता, असमानता व मानवीय गरिमा का मूल्य व कक्षा आठ में सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन तीन विषय में भारतीय संविधान अध्याय से भारतीय संविधान परिचय लक्षण भाग दो।
प्यारे बच्चों, पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी मस्ती भी होनी चाहिए, इसलिए शिक्षा दर्शन आपके लिए हर शनिवार लेकर आए हैं नो बैग डे। यहाँ आप करियर से संबंधित जानकारी, क्राफ्ट, कला, पपेट शो, जीवन कौशल व मनोरंजक कहानियाँ सुनेंगे। नई जानकारियों का लाभ व ढेर सारा मनोरंजन नो बैग डे के साथ देखना ना भूलें शिक्षा दर्शन। बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा?
अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.